हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम तेजेंद्र और आप देख रहे हैं UTTNetwork। जी हाँ, जो हमारा फेसबुक अकाउंट है वो है हमारा UTTNetwork। हमारा जो इंस्टाग्राम अकाउंट है वो है UTTNetwork 1 और ट्विटर अकाउंट है तेजेंद्र डबल सेवन और आपको तो पता ही है हमारा यूट्यूब चैनल है वो है UTTNetwork। तो जी हाँ, जी हाँ, सभी दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर करते रहिए रहिएगा, जैसे कि अदर लोगों को भी इससे बेनिफिट्स हो, कुछ सीख सकें, ज़रूरी जो खबरें होती हैं उससे अपडेट रह सकें। तो जैसे कि अगर आप नए व्यक्ति हैं, हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किया है, तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन दे रखे हैं। इन ऑप्शंस में जैसे होम का है, video, shorts, live, playlist, community, channel और अबाउट का ऑप्शन है। तो यहाँ पे देखिए, इस पे जैसे ही इन सभी पे क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारी यहाँ पे वीडियो इस तरीके से यहाँ पे देखिए आप देख रहे हैं, इस तरीके से वीडियो मिलेंगी, शॉर्ट वीडियो मिलेंगी आपके लिए, डेली अपडेट्स मिलेंगी और एजुकेशन से रिलेटेड काफ़ी वीडियो मिलेंगी आपको यहाँ पे। और जी हाँ, ये हमारा एक न्यू ब्लॉग चैनल है तेजेंद्र ब्लॉग्स नाम से, इसको आप सब्सक्राइब कर, कर लीजिए, जिससे कि आपको यहाँ पे धमाकेदार ब्लॉग्स और इंस्पिरेशंस की वीडियो आपको लगातार यहाँ पे मिलती रहे, कुछ सीखने को मिलेगा आपको यहाँ पे भी। तो चलिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारा टॉपिक है आज का आधुनिक भारत का इतिहास। जी हाँ, जो हमारा टॉपिक है आज का वो है आधुनिक भारत का इतिहास। इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है, इसके बारे में बात करेंगे, यानी कि HISTORY_OF_MODERN_INDIA। जी हाँ, यानी कि आधुनिक भारत, MODERN INDIA। तो यहाँ पे है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। इसमें पहला पॉइंट है आधुनिक भारत के इतिहास में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह विशिष्ट स्थान रखता है। इसे भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम भी माना जाता है। इसी विद्रोह से भारत के स्वतंत्रता संग्राम का प्रारंभ हुआ। नेक्स्ट इसका जो पॉइंट है वो है चर्बी लगे, यानी कि संभवतः गाय एवं सुअरों की चर्बी कारतूसों के प्रयोग को अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तात्कालिक कारण माना माना गया है। इसका नेक्स्ट पॉइंट है उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में तैनात एक सैनिक मंगल पांडे ने चर्बी लगे कारतूसों का प्रयोग करने से इनकार करते हुए अपने ब्रिटिश अधिकारी की हत्या कर दी, जिसके चलते 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी की सज़ा दी गई। इसका जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ छावनी के सैनिकों ने विद्रोह की शुरुआत कर दिल्ली की कूच कूच किया था तथा 12 मई को दिल्ली पर कब्जा करके सैनिकों ने निर्वासित सम्राट बहादुर शाह द्वितीय को भारत बादशाह घोषित कर दिया। इसका जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है शीघ्र ही यह उत्तर एवं मध्य भारत में भी फैल गया। इसका जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड केनिंग था। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख केंद्र एवं विद्रोही नेता। जी हाँ, तो यहाँ पे स्थान दे रखा है और यहाँ पे केंद्र, स्थान केंद्र, विद्रोही नेता और अधिकारी। इसमें लिखा है वह स्थान व केंद्र जहाँ विद्रोह हुआ, वह नेता जिसने विद्रोह का नेतृत्व किया और वह ब्रिटिश अधिकारी जिसने विद्रोह का दमन किया। तो यहाँ पे पहले नंबर पे है वो है जगदीशपुर स्थान है, जो जगदीशपुर स्थान है और इसका जो विद्रोह का नेतृत्व किया उनका नाम है कुंवर सिंह। क्या नाम है? कुंवर सिंह। और जो जिसने विद्रोह का दमन किया उनका नाम है general Eyre Eyre Taylor. Next second है यहाँ पे जो केंद्र स्थान है वो है पटना। इसको विद्रोही नेता है वो है कुंवर सिंह और इसके जो अधिकारी यानी ब्रिटिश अधिकारी जिसने विद्रोह का दमन किया उसका नाम है ब्रेसेंट आयर। नेक्स्ट थर्ड नंबर पे जो स्थान है वो है कानपुर। विद्रोही नेता है यहाँ पे नाना साहब और यहाँ पे जो अधिकारी हैं जिसने दमन किया वो है कैंपबेल। नेक्स्ट है बरेली। बरेली में विद्रोही नेता यानी कि खान बहादुर और इसके विद्रोह का दमन किया वो है कैंपबेल। नेक्स्ट यहाँ पे है जो स्थान है वो है इलाहाबाद एवं वाराणसी। इसके विद्रोही नेता हैं लियाकत अली और इसके अधिकारी हैं कर्नल नील। नेक्स्ट यहाँ पर जो स्थान है वो है झांसी। इसके जो विद्रोही नेता हैं वो है रानी लक्ष्मीबाई और अधिकारी हैं कैप्टन ह्यू रोज। नेक्स्ट यहाँ पे है जो लखनऊ स्थान का नाम और यहाँ पे जो विद्रोही नेता हैं वो है बेगम हजरत महल और इसके जो अधिकारी हैं वो है कैंपबेल। अब यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे झांसी में विद्रोह का नेतृत्व रानी लक्ष्मीबाई ने किया। नाना साहब के नेतृत्व में पाँच जून अठारह सौ सत्तावन को कानपुर पर अधिकार किया गया। नेक्स्ट पॉइंट है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में पंजाब, बंगाल और दक्षिण भारत के अधिकांश हिस्सों जैसे हैदराबाद एवं मद्रास ने विद्रोह में भाग नहीं लिया। नेक्स्ट पॉइंट है बिहार के जगदीशपुर में जमींदार कुंवर सिंह ने विद्रोह का नेतृत्व किया। इसका नेक्स्ट पॉइंट है विद्रोह के बाद भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन का अंत हो गया और भारत ब्रिटिश क्राउन के अधीन हो गया। भारत के गवर्नर जनरल को अब वाइसराय कहा गया। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे बी डी सावरकर ने अपनी पुस्तक भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में इस विद्रोह अठारह सौ सत्तावन को एक सुनियोजित राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम माना। नेक्स्ट पॉइंट है बहादुर शाह द्वितीय जिसने इस विद्रोह का नेतृत्व किया था को अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में विद्रोहियों का साथ देने के कारण अंग्रेजों ने निर्वासित कर रंगनू रंगून भेज दिया। वहीं अठारह सौ बासठ में इसकी मृत्यु हो गई। अब यहाँ पे देखते हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पर स्वरूप पर विद्वानों के विभिन्न मत। तो पहले है बी डी सावरकर, उनका है सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम। सेकंड नंबर पे है आर सी मजूमदार, इनका है सैन्य विद्रोह। तीसरे है सर जेम्स आउट्रम, यानी कि हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र है, इनका विभिन्न मत है। और नेक्स्ट है यहाँ पे फोर्थ नंबर पे बेंजामिन डिजरेली, यानी इसका है राष्ट्रीय विद्रोह। नेक्स्ट है यहाँ पे एल ई राज रीच, इनका है धार्मिक युद्ध। अब यहाँ पे देखते हैं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ये इसका नेक्स्ट पॉइंट है। तो इसमें जो देखते हैं इसका पॉइंट नंबर वन है, सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी सदी में कई यूरोपीय देशों के लोग भारत में व्यापार करने उद्देश्य में भारत आए। भारत में यूरोपीय कंपनियों के आगमन का क्रम पुर्तगाली, अंग्रेज, ब्रिटिश, डच, हॉलैंड, डेन, डेनमार्क एवं फ्रांसीसी, इनमें अंग्रेज सर्वाधिक सफल रहे। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में व्यापार करने सबसे पहले पुर्तगाल ईस्ट इंडिया कंपनी चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में आई। भारत आने वाला चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी भारत प्रथम यूरोपीय यात्री वास्को डी गामा पुर्तगाली ही था। इसका जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है पुर्तगाल के बाद अंग्रेज यानी कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 में भारत में व्यापार करने आई। इसके बाद Dutch Dutch East India company 1602 में, डेनिश डेनमार्क कंपनी 1616 में तथा अंत में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह ईस्वी में भारत में व्यापार करने आई। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज व्यक्ति वर्ष पंद्रह सौ निन्यानवे में जॉन मिल्डेन होल था। इसका नेक्स्ट पॉइंट है, ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ प्रथम द्वारा 31 दिसंबर 1600 यानी प्रदान किए गए चार्टर द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का वास्तविक नाम the governor and company of merchant of trading in to the East Indies था। नेक्स्ट पॉइंट है, ब्रिटेन के राजा जेम्स प्रथम के दूत के रूप में वर्ष 1608 में हॉकिंग्स नामक एक अंग्रेज मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में आया था। वर्ष 1613 में जहांगीर ने अंग्रेजों को सूरत में व्यापारिक कोठी स्थापित करने की इजाज़त दी थी। नेक्स्ट है यहाँ पे पॉइंट इसका, वर्ष 1615 में सर टॉमस रो नामक एक अंग्रेज जी जी प्रथम के दूत के रूप में भारत आया। नेक्स्ट पॉइंट है, बंगाल में अंग्रेज, अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कोठी शाहजहां के काल में सोलह सौ इक्यावन में बंगाल में सूबेदार की आज्ञा से बनाई। नेक्स्ट पॉइंट है, पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन ब्रेंग्रेजा का विवाह ब्रिटेन के चार्ल्स द्वितीय से 1616 ईस्वी में हुआ, जिसके फलस्वरूप अंग्रेजों को बम्बई यानी मुंबई दहेज के रूप में प्राप्त हुआ। अब यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट है यहाँ पे गवर्नर जनरल एवं वायसराय, इनका नाम है यहाँ पे दे रखा है कार्यालय और प्रमुख कार्य। देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले है लॉर्ड लाइव, कार्यकाल है इनका चौदह सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ ईस्वी तथा सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी तक। प्रमुख कार्य है यहाँ पे दे रखा है यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में नियुक्त बंगाल का प्रथम गवर्नर, भारत में ब्रिटिश शासक का संस्थापक, ऐतिहासिक प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन।
ईस्वी तथा बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी इसके नेतृत्व में लड़ा गया। अंग्रेज़ विजयी रहे। बंगाल में द्वैत शासन स्थापित किया। लैब के बाद, क्लाइव के बाद वेरेलास्ट सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी तक तथा कैरियर सत्रह सौ उनहत्तर से सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी तक बंगाल के गवर्नर रहे। इनके जो नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे, वो है बंगाल के गवर्नर जनरल यानी कि वॉरेन हेस्टिंग्स। इनका जो कार्यकाल है वो सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ पचासी और इसका जो प्रमुख कार्य है वो है बंगाल में द्वैत शासन की समाप्ति, बंगाल का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन किया। नेक्स्ट यहाँ पे सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट के तहत हेस्टिंग्स को बंगाल का गवर्नर से यानी प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया। ऐसी एक्ट के तहत कलकत्ता यानी कोलकाता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना। नेक्स्ट यहाँ पे बंगाल की राजधानी कलकत्ता यानी कोलकाता को अंग्रेजी साम्राज्य की राजधानी घोषित किया। नेक्स्ट सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ बयासी ईस्वी में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध एवं सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। अब यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे लॉर्ड कॉर्नवालिस का जो कार्यकाल है वो है सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी और इनका जो कार्य है वो है तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे ईस्वी। नेक्स्ट है बंगाल में स्थायी भूमि बंदोबस्त प्रणाली की शुरुआत सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में की। भारतीय सिविल सेवा का जनक, शासक के पृथक्करण के सिद्धांत का जन्मदाता कॉर्नवालिस संहिता सत्रह सौ तिरानवे यानी कि लागू। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट है वो है सर जॉन शोर सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी। इनका जो वो है कार्यकाल है वो है अपनी हस्त, अपनी हस्तक्षेप तटस्थता निधि के लिए विख्यात। नेक्स्ट यहाँ पे जो उनका नाम है वो है लॉर्ड वेलेजली, कार्यकाल सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच ईस्वी। नेक्स्ट यहाँ पे सहायक संधि प्रथा भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का विस्तार। नेक्स्ट है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी। नेक्स्ट है द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध अठारह सौ तीन से अठारह सौ चार तथा कलकत्ता यानी कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना। नेक्स्ट है यहाँ पे लॉर्ड मिंटो प्रथम, इनका जो कार्यकाल है वो है अठारह सौ सात से अठारह सौ तिरानवे ईस्वी और प्रमुख कार्य है वो है महाराजा रणजीत सिंह के साथ प्रसिद्ध अमृतसर की संधि अठारह सौ नौ ईस्वी में की। इसके कार्यकाल में अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट पारित हुआ। नेक्स्ट जो नाम है वो है लॉर्ड हेस्टिंग्स, इनका जो कार्यकाल है वो है अठारह सौ तेरह से अठारह सौ तेईस ईस्वी और प्रमुख कार्य यानी कि प्रथम आंग्ल नेपाल युद्ध अठारह सौ चौदह से अठारह सौ सोलह ईस्वी। नेक्स्ट यहाँ पे तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह ईस्वी।
अब जो नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड हैमसर्ट, यानी कि और इनका जो कार्यकाल है वो अठारह सौ तेईस से अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी। इनका जो प्रमुख कार्य है वो है प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध 1824 से 1826 ईस्वी के कार्यकाल में हुआ। अब यहाँ पे देखते हैं भारत के गवर्नर जनरल, तो इनका जो प्रथम नाम है वो है लॉर्ड विलियम बेंटिक, यानी कि और जो कार्यकाल है वो अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ पैंतीस ईस्वी। और जो कार्यकाल है प्रमुख कार्य है, प्रमुख कार्य में है 1833 के चार्टर एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बनाया दिया गया। बेंटिंक भारत में सामाजिक सुधारों के लिए विख्यात अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। नेक्स्ट सती प्रथा का अंत। नेक्स्ट है कन्या शिशु वध का प्रतिबंध। नेक्स्ट है कलकत्ता यानी कोलकाता में मेडिकल कॉलेज की स्थापना 1835 ईस्वी में। और जो नेक्स्ट नाम है जो गवर्नर का वो है चा सर चार्ल्स मैटकॉफ। कार्यकाल है इनका 1835 से 1836 ईस्वी। इनको प्रमुख कार्य है समाचार पत्रों से प्रतिबंध हटाया, इसे समाचार पत्रों का मुक्तिदाता भी कहा जाता है। नेक्स्ट जो नाम है वो है लॉर्ड लॉर्ड ऑकलैंड। कार्यकाल 1836 से 1842 ईस्वी। इनका जो प्रमुख कार्य है वो है प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध 1838 से 1842 ईस्वी। नेक्स्ट है शेरशाह द्वारा निर्मित ग्रांड ट्रंक रोड की मरम्मत करवाई। नेक्स्ट नाम है जो वो है लॉर्ड एलन बरो। कार्यकाल है इनका 1842 से 1844 ईस्वी। और प्रमुख कार्य वर्ष 1843 में सिंध का ब्रिटिश राज्य में विलय हुआ। नेक्स्ट है दास प्रथा का अंत किया। नेक्स्ट जो नाम है वो है लॉर्ड हार्डिंग। इनका जो प्रमुख प्रमुख जो कार्यकाल है वो है अठारह सौ चवालीस से अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी। प्रमुख कार्य है प्रथम आंग्ल सिख युद्ध 1845। और नेक्स्ट है प्राचीन स्मारकों का संरक्षण। नेक्स्ट जो नाम है वो है लॉर्ड डलहौजी। इनका जो कार्यकाल है वो है अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ छप्पन ईस्वी। और जो प्रमुख कार्य है वो है द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध अठारह सौ इक्यावन से अठारह सौ बावन ईस्वी। नेक्स्ट है पीडब्ल्यूडी सार्वजनिक निर्माण विभाग का निर्माण अठारह सौ तिरपन। नेक्स्ट है प्रथम रेल लाइन अठारह सौ तिरपन का निर्माण। नेक्स्ट है यहाँ पे पोस्ट ऑफिस एक्ट अठारह सौ चौवन पारित। नेक्स्ट है सर चार्ल्स वुड की शिक्षा सुधार नीति अठारह सौ चौवन ईस्वी। नेक्स्ट है डलहौजी की व्यक्तिगत नीति लैप्स नीति द्वारा ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाए गए राज्य थे सतारा अठारह सौ अड़तालीस, झांसी अठारह सौ तिरपन एवं नागपुर अठारह सौ चौवन। नेक्स्ट है शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया। नेक्स्ट है हिंदू विधवा पुनर्विवाह एक्ट पारित। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट है यहाँ पे वो है वाइस वायसराय। वायसराय में पहला नाम है लॉर्ड कैनिंग का और इसमें जो कार्यकाल है इनका अठारह सौ अट्ठावन से अठारह सौ बासठ ईस्वी। और इसका जो प्रमुख कार्य है वो कैनिंग अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी तक। और भारत का गवर्नर जनरल अंतिम जो रहा। अठारह सौ अट्ठावन के ब्रिटिश सांसद द्वारा पारित एक्ट के तहत इसे भारत का प्रथम वाइस, वायसराय बनाया गया। महारानी विक्टोरिया भारत की सम्राज्ञी घोषित अठारह सौ अट्ठावन में। नेक्स्ट है मद्रास, चेन्नई एवं कोलकाता कोलकाता विश्वविद्यालय की स्थापना अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। नेक्स्ट है भारतीय दंड संहिता अठारह सौ अट्ठावन एवं सिविल दंड प्रक्रिया सी पी सी अठारह सौ उनसठ ईस्वी। नेक्स्ट है भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। नेक्स्ट है भारत, भारतीय उच्च न्यायालय एक्ट अठारह सौ इकसठ। नेक्स्ट है इसके तहत कलकत्ता, कोलकाता यानी मद्रास, चेन्नई यानी बम्बई, मुंबई में उच्च न्यायालय की स्थापना की गई। नेक्स्ट जो नाम है वायसराय में वो है लॉर्ड एल्गिन। कार्यकाल अठारह सौ बासठ से अठारह सौ तिरसठ ईस्वी। और इसका जो प्रमुख कार्य प्रमुख कार्य में दे रखा है यहाँ पे वहाबी आंदोलन का दमन। और नेक्स्ट है धर्मशाला में अचानक मृत्यु। नेक्स्ट नाम है जो वो है सर जॉन लॉरेंस। कार्यकाल है इनका अठारह सौ चौंसठ से अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी। और इनका जो प्रमुख कार्य है वो है बड़ी मात्रा में रेलवे एवं नहरों का निर्माण। और नेक्स्ट है संचार व्यवस्था स्थापित की। नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड मेयो। कार्यकाल अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ बहत्तर ईस्वी। और प्रमुख कार्य यहाँ पे क्या क्या है देखते हैं। मेयो कॉलेज अजमेर में स्थापित किया और कार्यकाल में ही अठारह सौ बहत्तर में प्रथम जनगणना कराई। नेक्स्ट है कार्यकाल के दौरान ही अंडमान में एक कैदी द्वारा उसकी हत्या कर दी गई। नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड नॉर्थब्रुक। कार्यकाल अठारह सौ बहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी। और जो प्रमुख कार्य में पंजाब में कूका आंदोलन और नेक्स्ट है बिहार में अकाल पड़ा। नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड लिटन। कार्यकाल अठारह सौ छिहत्तर से अठारह सौ अस्सी ईस्वी। प्रमुख कार्य लिटन एक विख्यात कवि लेखक था जिसे ओवन मेरेडिथ के नाम से भी विद्वानों में जाना जाता है। लिटन ने सिविल सेवा प्रवेश आयु 21 से घटाकर 19 की रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में अकाल आयोग का गठन अठारह सौ अठहत्तर। नेक्स्ट है जो महारानी विक्टोरिया को इसके कार्यकाल में ही केसर ए हिंद की उपाधि दी गई। नेक्स्ट है प्रसिद्ध वर वर्नाक्यूलर एक्ट प्रेस के प्रतिबंध हुए हेतु तथा भारतीय शस्त्र अधिनियम अठारह सौ अठहत्तर। नेक्स्ट है द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध अठारह सौ अठहत्तर से अठारह सौ अस्सी। नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड रिपन। कार्यकाल अठारह सौ अस्सी से अठारह सौ चौरासी ईस्वी। और प्रमुख कार्य है वो है वर्नाक्यूलर एक्ट रद्द किया अठारह सौ बयासी ईस्वी में। और नेक्स्ट है रिपन को प्रेस का मुक्तिदाता भी कहा जाता है। अठारह सौ इक्यासी से नियमित जनगणना प्रति दस वर्ष पश्चात कराई गई। नेक्स्ट है इल्बर्ट बिल विवाद अठारह सौ तिरासी ईस्वी। नेक्स्ट है स्थानीय स्वशासन की प्रणाली की शुरुआत अठारह सौ बयासी। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन इसका जो कार्यकाल है वो है अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी। प्रमुख कार्य ए ओ ह्यूम के नेतृत्व में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में। और नेक्स्ट है तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध अठारह सौ पचासी से अठारह सौ अट्ठासी।
अब यहाँ पे जो नौ जो नया नाम है वो है Lord Land Lansdowne. Lord Lansdowne इनका जो कार्यकाल है वो अठारह सौ अट्ठासी से अठारह सौ चौरानबे ईस्वी। प्रमुख कार्य भारतीय परिषद एक्ट अठारह सौ बानवे पारित। नेक्स्ट है भारत व अफगानिस्तान के बीच सीमा रेखा डूरंड रेखा का निर्धारण। नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड एल्गिन द्वितीय। और प्रमुख कार्य का इसका कार्यकाल है वो है अठारह सौ चौरानवे से अठारह अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी। और इस प्रमुख कार्य तिलक द्वारा शिवाजी उत्सव की घोषणा अठारह सौ पचानवे में की गई। और नेक्स्ट है चापेकर बंधुओं द्वारा पुणे में दो अंग्रेज अधिकारियों की हत्या अठारह सौ सत्तानवे। नेक्स्ट है भारत में यह किसी ब्रिटिश अधिकारी की प्रथम राजनीतिक हत्या थी। नेक्स्ट जो नाम है वो है लॉर्ड कर्जन। कार्यकाल अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच ईस्वी। प्रमुख कार्य उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत का गठन। नेक्स्ट है पश्चिम विश्वविद्यालय अधिनियम 1904। नेक्स्ट है प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम 1904। नेक्स्ट है रेलवे बोर्ड का गठन 1905। नेक्स्ट है पुलिस सुधार हेतु फ्रेजर कमीशन का गठन। नेक्स्ट है बंगाल बंगाल का विभाजन 1905। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड मिंटो द्वितीय। कार्यकाल है 1905 से 1910 ईस्वी। नेक्स्ट यहाँ पे जो यहाँ पे प्रमुख कार्य है वो है मुस्लिम लीग का गठन 1906। नेक्स्ट जो है वो है मार्ले मिंटो सुधार एक्ट, भारतीय परिषद एक्ट 1909 पारित। नेक्स्ट है यहाँ पे बाहर सूरत में कांग्रेस का विभाजन 1907। और यहाँ पे जो नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड हार्डिंग सेकंड। कार्यकाल 1910 से 1916 ईस्वी। प्रमुख कार्य ब्रिटेन के राजा जॉर्ज बी का प्रथम आगमन 12 दिसंबर 1911। नेक्स्ट यहाँ पे जो कार्य है वो है दिल्ली में बंगाल विभाजन रद्द। नेक्स्ट है दिल्ली राजधानी बनी 1912 में। और नेक्स्ट है यहाँ पे हार्डिंग के दिल्ली प्रवेश के दौरान बम फेंका तेईस दिसंबर 1912 में। नेक्स्ट है प्रथम विश्व युद्ध का प्रारंभ 1914। नेक्स्ट नाम है यहाँ पे वो है लॉर्ड जेम्स फोर्ड। कार्यकाल 1916 से 1921। और नेक्स्ट प्रमुख कार्य है यहाँ पे बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना 1916 में की गई। और नेक्स्ट यहाँ पे गांधी जी द्वारा चंपारण में प्रथम सत्याग्रह अप्रैल 1917। नेक्स्ट है जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919। नेक्स्ट है मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार अधिनियम 1919। नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड रीडिंग। कार्यकाल 1921 से 1926 ईस्वी। प्रमुख कार्य चौरा चौरी कांड 5 फरवरी 1922। नेक्स्ट है काकोरी ट्रेन डकैती कांड 9 अगस्त 1925। नेक्स्ट है स्वामी श्रद्धानंद की हत्या 1926। नेक्स्ट है कानपुर में अखिल भारतीय साम्यवादी दल का गठन 1924।
नेक्स्ट यहाँ पे जो अब यहाँ पे नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड इरविन। कार्यकाल 1926 से 1931 ईस्वी। प्रमुख कार्य साइमन कमीशन का भारत आगमन। नेक्स्ट है यहाँ पे दिल्ली की असेंबली में भगत सिंह व बटुकेश्वर दत्त द्वारा बम फेंका गया 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस। नेक्स्ट है कांग्रेस ने अपने लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य की घोषणा की इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस। नेक्स्ट है यहाँ पे गांधी द्वारा ऐतिहासिक दांडी यात्रा 12 मार्च 1930 में प्रारंभ। नेक्स्ट है लंदन में प्रथम गोलमेज सम्मेलन संपन्न 1930। नेक्स्ट है गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931। नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड विलिंगटन। कार्यकाल 1931 से 1936 ईस्वी। प्रमुख कार्य क्या है यहाँ पे देखते हैं। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने कांग्रेस की एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में हिस्सा लिया 1931। ब्रिटेन के प्रथम ब्रिटेन के प्रधानमंत्री रैमजे मैकडॉल द्वारा ऐतिहासिक सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा 1932 में। और नेक्स्ट यहाँ पे गांधी और अंबेडकर में पूना पैक्ट 1932। नेक्स्ट यहाँ पे तृतीय गोलमेज सम्मेलन संपन्न 1932। नेक्स्ट है भारत सरकार अधिनियम 1935। नेक्स्ट नाम है वो है लॉर्ड लिनलिथगो। कार्यकाल है 1936 से 1945 ईस्वी। और यहाँ पे जो प्रमुख कार्य है द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से 1945। और नेक्स्ट है यहाँ पे कांग्रेस द्वारा व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ 17 जनवरी 1941। नेक्स्ट है गांधी जी का भारत छोड़ो आंदोलन 1942 प्रारंभ। नेक्स्ट है यहाँ पे जो नाम है वो है लॉर्ड वेवेल। कार्यकाल है यहाँ पे दिया रखा है उन्नीस सौ तैंतालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी। प्रमुख कार्य शिमला समझौता 1945 में। नेक्स्ट है यहाँ पे कैबिनेट मिशन का भारत आगमन चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस। नेक्स्ट है पंडित नेहरू द्वारा अंतरिम सरकार का गठन यानी सितंबर 1946। नेक्स्ट है संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946। नेक्स्ट नेक्स्ट है यहाँ पे ब्रिटिश पीएम इटली की घोषणा 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसमें भारत को जून 1948 तक स्वतंत्रता करने की घोषणा की गई। नेक्स्ट जो नाम है वो है लॉर्ड माउंटबेटन उन्नीस सौ सैंतालीस से 1948 ईस्वी। कार्य है यहाँ पे भारत के अंतिम वाइसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत विभाजन की घोषणा की। ब्रिटिश संसद में 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम पारित। नेक्स्ट है इस एक्ट के तहत भारत के दो टुकड़े करके इसे भारत पाकिस्तान दो राज्यों में विभाजित कर दिया गया। नेक्स्ट जो नाम है वो है चक्रवर्ती राजगोपालचारी। कार्यकाल 1948 से 1950 ईस्वी। प्रमुख कार्य स्वतंत्रता भारत के 1948 से 1950 तक प्रथम वायसराय वायसराय बने। अब यहाँ पे देखते हैं भारत के प्रमुख सामाजिक आंदोलन, सुधार आंदोलन।
पहला पॉइंट है, राजा राममोहन राय द्वारा वर्ष 1828 ईस्वी में ब्रह्मा समाज की स्थापना कलकत्ता यानी कोलकाता में हिंदू धर्म में सुधार करने तथा ऐश्वर्यवाद का प्रचार करने के लिए की गई थी। नेक्स्ट पॉइंट है, राजा राममोहन राय को भारतीय नवजागरण का अग्रदूत माना जाता है। वह पहले ऐसे भारतीय हुए जिन्होंने भारतीय समाज में व्याप्त धार्मिक व सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए आंदोलन किया। नेक्स्ट पॉइंट है, राजा राममोहन राय द्वारा संवाद कौमुदी तथा मिरात अल अखबार प्रकाशित करके भारत में पत्रकारिता की नींव रखी गई। नेक्स्ट पॉइंट है, वर्ष अठारह सौ उनतालीस में देवेंद्र नाथ टैगोर ने कलकत्ता यानी कोलकाता में तत्व बोधनी सभा की स्थापना की थी। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे, वर्ष अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में आत्माराम पांडुरंग ने बम्बई यानी मुंबई में प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। नेक्स्ट पॉइंट है, राधा स्वामी सत्संग की स्थापना आगरा में वर्ष अठारह सौ इकसठ ईस्वी में तुलसी राम शिवदयाल द्वारा की गई थी। नेक्स्ट पॉइंट है, दयानंद सरस्वती द्वारा वर्ष अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में बम्बई यानी मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की गई। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे, आर्य समाज द्वारा मूर्ति पूजा का विरोध किया गया। वह वेदों में विश्वास रखते थे, इसलिए आर्य समाज का प्रमुख नारा था वेदों की ओर लौटो। नेक्स्ट पॉइंट है, स्वामी दयानंद की प्रमुख रचना सत्यार्थ प्रकाश और पाखंड खंडन थी। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे, वर्ष अठारह सौ सत्तानवे में स्वामी विवेकानंद ने राधा रामकृष्ण मिशन की स्थापना अपने गुरु रामकृष्ण परमहंस की स्मृति में वेलूर यानी कलकत्ता कोलकाता में की। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे, वर्ष अठारह सौ तिरानवे में विवेकानंद ने शिकागो या संयुक्त राज्य अमेरिका के विश्व धर्म सम्मेलन में भाग लिया तथा भारत की प्रतिष्ठा को विश्व मंच पर प्रतिष्ठित किया। नेक्स्ट पॉइंट है, अमेरिका जाने से पहले विवेकानंद ने महाराज खेतड़ी के सुझाव पर अपना नाम नरेंद्र नाथ से स्वामी विवेकानंद रखा। नेक्स्ट पॉइंट है, महादेव गोविंद रानाडे को पश्चिम भारत में सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, वर्ष 1875 में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना मैडम एच पी ब्लावट्स्की और हेनरी स्टील ऑलकॉट ने अमेरिका में की थी। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में होम रूल की तर्ज पर होम रूल लीग की स्थापना वर्ष 1916 में एनी बेसेंट आयरलैंड द्वारा की गई। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे, महात्मा गांधी द्वारा वर्ष 1932 में छुआछूत के विरोध में हरिजन सेवक मंडल संघ की स्थापना की गई। नेक्स्ट पॉइंट है, डॉक्टर अंबेडकर द्वारा वर्ष 1942 में अखिल भारतीय अनुसूचित जाति संघ की स्थापना की गई। तो ये थी आधुनिक भारत के इतिहास की कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। और अब आपने यहाँ पे मैंने बात की थी, जो पिछली वीडियो में की थी, वो था यानी कि मेडिवल हिस्ट्री ऑफ इंडिया, यानी कि भारत की माध्यमिक मध्यकालीन भारत था, उसका इतिहास के बारे में बात करी। उससे पहले बात की थी वो थी प्राचीन भारत का इतिहास, उसके बारे में। अगर आपने यहाँ पे ये वीडियो देख लिया यहाँ पे आज तक, और आपने पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो इसमें प्लेलिस्ट दे रखी है, यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे प्लेलिस्ट बना रखी है। प्लेलिस्ट में आप यहाँ पे वीडियो को, इसका जो पिछले का जो पार्ट है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये है पार्ट जो यहाँ पे दे रखा है भारत, भारत का इतिहास। यहाँ पे जा कर के यहाँ पे इसको तीनों पार्ट्स फर्स्ट सेकंड थर्ड दे सकते हैं। यहाँ पे प्राचीन भारत का, मध्यकालीन भारत का, और यहाँ पे अब यहाँ पे जो बात करी थी वो थी आधुनिक भारत का इतिहास। यहाँ पे संपूर्ण जानकारी यहाँ पे समाप्त होती है। और यहाँ पे और भी बहुत सारी वीडियो दे रखी हैं, यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इस तरीके से के कम्युनिटी का ऑप्शन है यहाँ पे दे रखा। इसमें आपको यहाँ पे भी बहुत सारे यहाँ पे जो अपडेट्स होती हैं वो आपको मिलती रहती हैं यहाँ पे भी। अब क्या करना है दोस्तों, आपके लिए सभी दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में, जिससे कि उनको भी पता चल सके, वो भी जान सकें कुछ महत्वपूर्ण जानकारी प्राचीन भारत की, मध्यकालीन भारत की और आधुनिक भारत की कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। सभी दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर करें और मिलेंगे नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।